ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको mahashivratri के कुछ उपाय बताऊंगा, साथ ही आपको किस चीज का प्रसाद खाना है वह जानकारी भी आपको दूंगा। mahashivratri महाशुभ योग। mahashivratri के दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है, आराधना की जाती है। भोलेनाथ आपने सभी भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं। mahashivratri का दिन भगवान शिव का सबसे बड़ा दिन माना जाता है। शास्त्रों के हिसाब से आज के दिन जो व्यक्ति अपनी मनोकामना बोलकर के उपाय करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। जो व्यक्ति शिवरात्रि के दिन चार पैर की पूजा करता है उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस दिन गौ माता का पूजन जरूर करना चाहिए। गौ माता को मीठा खिला करके जरूर आएं। शिव पुराण के अनुसार mahashivratri के दिन आप बेल के पेड़ के नीचे, यानी बेल, बेल का जो पेड़ होता है, बेलपत्र जिसे कहते हैं, उस पेड़ के नीचे किसी भूखे या गरीब व्यक्ति को खीर और भोजन कराते हैं तो आपको भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है। ऐसा करने से भगवान शिव आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। शिव पूजा में हर श्रृंगार के फूल का बड़ा ही महत्व होता है। इसके बारे में शिव पुराण में बताया गया है। ऐसे में आप mahashivratri पर भगवान शिव को पूजा में हर श्रृंगार फूल अर्पित करें। इससे महादेव खुश होते हैं और सुख, समृद्धि, शांति व पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद देते हैं। mahashivratri के दिन साफ जल से अक्षत को धो लें। अक्षत के लिए उन चावलों को लें जो टूटे हुए ना हों। ऐसे अक्षत को पूजा के समय भगवान भोलेनाथ यानी शिवलिंग पर चढ़ाएं। ऐसा करने से हर प्रकार के धन लाभ होते हैं, हर प्रकार की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। mahashivratri के दिन बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय चंदन से लिखें। पूजा के समय ऐसे 21 बेलपत्र भगवान शिव को अर्पण करने चाहिए। mahashivratri के दिन यानी भगवान शिव जी के सामने बैठ करके आप अपनी मनोकामना बोलें और आटे के 11 शिवलिंग बनाएं। इन सभी शिवलिंगों का 11 बार गंगा जल से अभिषेक करें। ऐसा करने से उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। नौकरी या बिजनेस के लिए आप mahashivratri पर चांदी के पात्र में जल भरकर शिवलिंग का अभिषेक करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। फिर ऐसे ही सफेद पुष्प अर्पण करें। शाम को घी के 11 दीपक आप जलाएं। ऐसा करने से भगवान शिव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन जो व्यक्ति बट वृक्ष और पीपल वृक्ष के नीचे 5 दीपक जला करके कच्चा सूत लपेटता है उसकी मनोकामना पूरी हो जाती है। वही पारद शिवलिंग का अभिषेक करना बेहद ही शुभ माना गया है। इस दिन आप आटे के शिवलिंग बना करके रात के समय उनका पूजन भी कर सकते हैं। इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होगी।
शिवरात्रि के दिन पारद शिवलिंग के दर्शन मात्र से ही हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। उसमें भी जो व्यक्ति इस दिन भगवान शिव की पूजा करता है उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। शिवरात्रि के प्रथम पैर में जब आप भगवान शिव की पूजा कर रहे हो तो उस समय भगवान शिव से अपनी मनोकामना बोलनी चाहिए और साथ ही खीर का प्रसाद भगवान शिव को अर्पण करना चाहिए। रात के समय पर धतूरे का फल, भांग का प्रसाद भगवान शिव को अर्पण किया जाता है। जो व्यक्ति भगवान शिव को भांग का प्रसाद व धतूरे का फल अर्पण करते हैं उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। शिवरात्रि के दिन खीर का भोग लगाएं और वीर का फल भगवान शिव जी को अर्पण करना चाहिए। ऐसा करने से हर मनोकामना पूरी हो जाती है। आप भगवान शिव को बेर के फल का भोग लगाएं और खीर के प्रसाद का भोग लगाएं। इन दोनों चीजों का सेवन भी करना चाहिए। साथ ही इस दिन भांग का प्रसाद भी आपको जरूर चढ़ाना चाहिए। बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिख करके भगवान शिव को अर्पण करने से भगवान शिव आशीर्वाद देते हैं। दोस्तों, खीर का प्रसाद आपने व्रत रखा है तो जो समा के चावल होते हैं उनकी खीर आपको बना करके भोग लगा करके प्रसाद खाना है। इस दिन नौ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहेंगी, जिनका योग बहुत ही अच्छा है। सभी राशि वालों की मनोकामना पूरी होगी। मेष राशि, वृषभ राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, मकर और कुंभ, मीन राशियां इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इस दिन आप शिवलिंगी बीज का प्रयोग भी कर सकते हैं, केले के फल का प्रयोग भी कर सकते हैं खाने में। तो यह है बड़ा दिन है और महाशिवरात्रि, जैसे आप शिवलिंग पर देख रहे हैं ऐसे सफेद पुष्प आपको शिवलिंग पर अर्पण जरूर करने हैं। तो वीडियो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।